शरम करो मोदी किया जो 1100 रुपे का था आज क्रहनी से पूछिए कि वो चूला कैसे चलाती है और सरकार आने के बाद में फिर कहलों साब ने ये कहा है कि हम 500 रुपे में जो बहिलाई बची हुई है उन सब का हम 500 रुपे में कैसा लेंडर करें को दीजी तो कुछ भी है हमको इससे मतलब नह हमारे राजिस्तान के छोटे से छोटे बच्चे का आप इंट्रूबर लीजिए वो आपको बता देगा कि मोदी जी ने क्या काम किया है भाईया क्या हम चलाते हैं रसोई हमको पता है कितने 80 रुपे किलो तो अभी प्याज भीक रही है हमारा रसोई का सारा तो साधन छी ल हमारे राजस्तान में तो कॉंग्रेज की सरकार आएगी अब जब वो महिला पहलमान वहां दिली में रो रही थी हरी दुआर जाके वो मुंडन करवा रही है शरम करो मोदी वो भी बच्चिया थी कम से कम यह सोट लेते हैं भी किसी की बेटी थी उसको तन्याई दिलवा दे बच्चियों को और तो हमें फासी लगने वाली निया कमल को फूल को फासी लगेगी मेरे भाई वह यह कह रहे हैं प्रयागराज में हमने राम मंदिर बनाए उनके पथर तो हमारे राजस्तान से जा रहे हैं तो रामडला कोन के हुए हमारे हुए प्लादेशिया रहा है मैं तुम्हें नहीं देख पाती या शो घहलोत कि जाने कि मेरी रोशनी दुबार आई अपनेश को चोड़ो सीना और नहीं नहीं सूट बिचारे नहीं कभी पहने नाए पहले तो बन गया सन्यासी अब वह नहीं नहीं सूट पहनने को कोई पचास अजार को कभी एक लाग क हमें तो भाईय ना देखे हमारों मुखमंत भी तो करीब है उर्ता पकड़ों फट जावें इसना ही वादा कर दे करोन रुपे भी मुझे देदे तो भी में हाथ को ही तो